बहुत ही ज़्यादा बुरी हालत हो रखी है। एक तो रिसेशन इतना ज़्यादा बढ़ रखा है, हर चीज़ का रेट ऑलमोस्ट 10 टू 15% ऊपर जा रखा है। ऊपर से जैसे ही अकाउंट में सैलरी आती है वैसे ही सबसे पहले रेंट पे करना होता है, उसके बाद ग्रॉसरी पे करनी होती है, यूटिलिटी पे करनी होती है, उसके बाद जो गाड़ी ले रखी है उसका लोन उतारना है, इंश्योरेंस पे करनी है, और उसके बाद कुछ बच जाए अगर अकाउंट में तो दो चार बार दोस्तों के साथ पार्टी भी करनी है। तो इसीलिए अगर आप भी इन सब से परेशान हो चुके हो और आप भी कुछ सेव नहीं कर पा रहे हो तो बने रहिए इस वीडियो में मेरे साथ, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपना बजट कैसे प्लान कर सकते हैं और कैसे आप स्लोली अपनी फाइनेंशियल वेल्थ बिल्ड कर सकते हैं Canada में। और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं करने वाला हूँ उनके लिए जो अभी स्टूडेंट वीज़ा पर हैं। आप ये मत सोचना यार कि अभी तो मैं बहुत कम कमाता हूँ तो ये सब मेरे लिए नहीं है। नहीं, चाहे आप फिफ्टी डॉलर से शुरुआत करें तो इट्स नॉट अबाउट कि जो आपने सिक्स हंड्रेड डॉलर्स ईयर में सेव करे हैं या इन्वेस्ट किए हैं उसका क्या रिटर्न आता है। It's about a learning. कोई और इन्वेस्ट कर रहा है या न्यूज़ देख के आपको इतना समझ में नहीं आएगा जितना आपको अपने वो पचास डॉलर लगा के समझ में आएगा। Let's get started. Hello friends, welcome to my channel Toronto Diaries. अगर आप भी मेरी तरह रिसेशन से परेशान हैं जिसमें आपका भी जो बैंक बैलेंस है वो धीरे धीरे नीचे जा रहा है, तो अब बिल्कुल सही टाइम आ चुका है जब हमें कुछ और सोचना पड़ेगा और हमें अपना बजट प्लान करना पड़ेगा। अगर आप ये सोच रहे हैं कि आपका जो सैलरी है वो कम है और आप अपने जो नॉर्मल एक्सपेंसेस हैं वही मीट नहीं कर पा रहे हो, तो इसका सिर्फ एक ही सॉल्यूशन है, वो है कि आपको अपनी इनकम बढ़ानी पड़ेगी। तो Canada में आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं अपनी इनकम बढ़ाने के, जैसे कि आप कोई साइड हसल कर सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं है आप सिर्फ एक जॉब करें, आप साइड में इवनिंग में कुछ और जॉब कर सकते हैं। सो आज हम बात करेंगे इस वीडियो में बजटिंग के बारे में। ये बजटिंग जो है ये हमारे को फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस दिलाने में हेल्प करती है। ये हेल्प करती है कि हम अपना पैसा थोड़ा सेव कर पाएँ जो कि हम आगे फ्यूचर में एक बड़ी इन्वेस्टमेंट के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो बजटिंग में आता है वो ये है कि क्या हम लोगों को पता है कि हमारा मंथली एक्सपेंस कितना है और या फिर हम अभी तक सिर्फ गेस कर रहे हैं। तो क्या आप भी अपना बजट बना रहे हो या आप सिर्फ गेस कर रहे हो कि अरे यार पिछले महीने तो मैंने ढाई हज़ार डॉलर खर्च किए थे, लेकिन उससे पिछले महीने मैं शॉपिंग करने चला गया था और मेरे तीन हज़ार डॉलर खर्च हो गए थे, या उससे पिछले महीने मेरा बर्थडे था तो मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा स्पेंड कर लिया तो मेरा साढ़े तीन हज़ार डॉलर का खर्चा हो गया। और या आप जब अपनी स्टेटमेंट उठा के देखते हो तो क्या आपको उसमें कोई अनएक्सपेक्टेड खर्चा दिखता है?
हो सकता है कि आपने कभी सब्सक्रिप्शन लिया हो, कोई एनुअल सब्सक्रिप्शन हो जो चल रहा हो और आप अभी भी उसके लिए पैसे पे कर रहे हो। अगर आप ये सब कर रहे हो तो इसके लिए ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, जिसमें हम बात करेंगे कि हमें स्लोली एंड स्टेडिली अपनी फाइनेंशियल वेल्थ कैसे बिल्ड करनी है, कैसे हमें पैसा सेव करना है। और सबसे ज़रूरी बात, अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो ये इमीडिएटली कर दें, क्योंकि मैं ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस बनाता रहता हूँ। तो सबसे पहले तो हमें अपना बजट बनाना है। तो इससे क्या फ़ायदा होगा, एक तो हमें पता चलेगा कि हमारे एक्सपेंसेस कितने हैं, एक्चुअल एक्सपेंसेस हम कितने कर रहे हैं, कितने हमारे अननेसेसरी एक्सपेंसेस हैं जो हमें नहीं करने चाहिए। हम ट्रैक कर पाएंगे अपने सारे एक्सपेंसेस को और अल्टीमेटली हम अपने गोल तक पहुंच पाएंगे, वो है कि हम कुछ पैसा सेव कर पाएंगे। तो अब हम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फार्मूला डिस्कस करने वाले हैं, जो है फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी फार्मूला। तो जो फिफ्टी परसेंट फंड्स हैं हमारी सैलरी के, वो हमें अपने एसेंशियल नीड्स के लिए रखने हैं। उसके बाद जो सेकंड कैटेगरी आती है दैट इज़ थर्टी परसेंट, वो कैटेगरी आपकी आती है जो आपका नॉन एसेंशियल एक्सपेंडिचर हो गया, जो आप करना चाहते हैं। तो ये वो एक्सपेंसेस हैं जिनसे आपको थोड़ी सी खुशी मिलती है, बट ये एक्सपेंसेस को भी हमें बहुत अच्छे से ट्रैक करना है। और जो तीसरी कैटेगरी है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो ट्वेंटी परसेंट हमें मिनिमम सेविंग्स करनी है। हमें ये प्लान नहीं फॉलो करना है कि हम पहले खर्चा करेंगे और मंथ के एंड में जो पैसा बच गया है उसको सेव करेंगे। नहीं, हमारी जैसे ही सैलरी आएगी सबसे पहले हम उसको सेविंग्स अकाउंट में डाल देंगे। हर एक का डिफरेंट यूज केस होता है। हो सकता है कि आप अपने पार्टनर के साथ रहते हो, हो सकता है आपका रेंट बहुत कम हो, या हो सकता है आपको बाहर घूमने नहीं जाना होता है। तो ये फॉर्मूला जो है ये आपके लिए वेरी कर सकता है। तो सबसे पहले कैटेगरी की बात करते हैं हम एसेंशियल नीड्स के। इसमें आपकी मेनली चार चीज़ें आती हैं, जो है rent, grocery, utility and transportation. अब आप मुझे बोलेंगे कि यार विभोर, एक बात बताओ, मेरा रेंट तो फिक्स है, मैं इसको कैसे कम कर दूं, या मैं अगर बजट में डाल भी दूंगा तो क्या फ़र्क पड़ेगा। तो बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं हमारे पास जिनके थ्रू हम ये सारे चीज़ें कम कर सकते हैं। जैसे अगर आपका रेंट ज़्यादा है तो आप ये सोच सकते हो कि आप अगर डाउनटाउन में रहते हो, आप डाउनटाउन से मूव करोगे तो हो सकता है आपका रेंट पाँच सौ छः सौ डॉलर कम हो जाए। अगर आप अकेले रहते हो तो आप किसी पार्टनर के साथ रहना शुरू कर दोगे, आप किसी के साथ शिफ्ट हो जाओगे तो आपका रेंट कम हो जाए। अब हम मूव करते हैं अगली कैटेगरी की तरफ, जो है नॉन एसेंशियल एक्सपेंसेस। तो नॉन एसेंशियल एक्सपेंसेस में सबसे ज़्यादा चीज़ें जो आती हैं हमारी वो होता है शॉपिंग। तो अगर आप शॉपिंग करने जाते जाते हैं तो वो आपका नॉन एसेंशियल में आता है। एंटरटेनमेंट, तो आप बाहर ड्रिंक्स पे जा रहे हैं, आप फूड पे जा रहे हैं, या आप मूवी देखने जा रहे हैं, वो सारी चीज़ें हो गई। उसके अलावा आपका ट्रैवल, तो आप घूमने जा रहे हैं, जैसे आपको लगता है कि या तो ब्लू माउंटेन्स चलते हैं या नायग्रा फॉल्स चलते हैं या क्यूबेक चलते हैं, बहुत अच्छा वेदर है, तो जो भी है वो सारे एक्सपेंसेस आपके नॉन एसेंशियल में आते हैं जो आप करना चाहते हो। तो इसका भी आपको मंथ में एक बजट बना के चलना है और उसके अकॉर्डिंगली ही आपको अपना एक्सपेंसेस प्लान करना है। अब सेविंग्स का मतलब सिर्फ यही नहीं है कि आपको सेव करना है। जैसे बहुत सारे लोगों के ऊपर अभी एग्जिस्टिंग लोन चल रहे होंगे, तो हो सकता है कि आपके ऊपर स्टूडेंट लोन चल रहा हो, कार लोन चल रहा हो, या आपके ऊपर कोई पर्सनल लायबिलिटीज़ हो जो आपने कभी पहले ले रखी हो। तो जो सबसे पहली चीज़ हमें करनी है पैसा सेव करके, वो हमें अपनी डेप्ट जो है वो पे ऑफ करनी है, क्योंकि उसका इंटरेस्ट रेट बहुत ज़्यादा हो सकता है। तो हम चार पाँच परसेंट पे सेव करेंगे, आठ परसेंट पे सेव करेंगे, बट अगर हमारी डेप्ट बहुत ज़्यादा है जिसका इंटरेस्ट रेट बहुत ज़्यादा है, तो अल्टीमेटली हम कैश पॉजिटिव या पॉजिटिव फ्लो में नहीं जा सकते। तो सबसे पहली चीज़ हमें अपनी डेप्ट पे ऑफ करनी है। उसके बाद हमें अपना इमरजेंसी फंड बिल्ड करना है। तो ये एक तरीके से क्वेश्चन होता है, क्योंकि आपके ऊपर कुछ अननेसेसरी एक्सपेंसेस आ सकते हैं, कभी कोई इक्विपमेंट ब्रेकडाउन हो सकता है, कभी आपको कहीं जॉब से छुट्टी लेनी पड़ सकती है, ले ऑफ हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो आपको हमारा इमरजेंसी फंड बिल्ड करना है। उसके बाद आपको सेविंग स्टार्ट करनी है। तो ये सेविंग्स आपके घर के लिए, कार के लिए भी हो सकती है, या आपको अपनी ओवरऑल फाइनेंशियल वेल्थ बिल्ड करनी है, जल्दी रिटायर होना है, कोई भी आपका ऑब्जेक्टिव हो सकता है। The goal is to save money starting this month. Okay, तो पहला मेथड जो होता है उसको बोलते हैं स्नोबॉल, डेप्ट स्नोबॉल। तो इसका मतलब क्या होता है कि आपके ऊपर बहुत सारे छोटे-छोटे अगर लोन्स चल रहे हैं, तो जो सबसे छोटा लोन है उसको आप सबसे पहले पे ऑफ करें और ऐसे ही आप धीरे-धीरे बढ़े। तो इसमें क्या होता है कि आपके नंबर ऑफ लोन्स जल्दी खत्म होंगे, मोटिवेशन बना रहेगा। और दूसरा जो मेथड है उसे बोलते हैं अवलांच। तो वो क्या होता है, वो आपके लिए फाइनेंशियली बहुत अच्छा मेथड होता है, क्योंकि इसमें हम ये देखते हैं कि जिस भी लोन में आपका इंटरेस्ट रेट सबसे ज़्यादा है उसको हम सबसे पहले पे ऑफ करते हैं और उसके बाद जिसमें इंटरेस्ट रेट कम है हम अकॉर्डिंगली मूव करते रहते हैं। और तो तीसरा मेथड होता है वो होता है कंसोलिडेशन का। तो लेट्स से कि आपका पर्सनल लोन चल रहा है जिसमें आपने टेन ट्वेल्व परसेंट पे फाइनेंस करा सक-, करा रखा है, कुछ आपका कार लोन चल रहा है जो आपका एट नाइन परसेंट पे है, और ऐसे ही आपका होम लोन चल रहा है जो आपका फाइव सिक्स परसेंट पे है। तो अगर पॉसिबल है आप कुछ होम रेनोवेशन के नाम पे सारे लोन्स को कंबाइन करके अपने होम लोन में ले आते हो तो you will save a lot of fund. तो आप कोशिश करिए कंसोलिडेट करिए, एक लाइन ऑफ क्रेडिट ले लीजिए जिसमें आप अपने सारे फंड्स को कंसोलिडेट कर सकते हैं। तो ये आपको अपने बैंक से या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट से बात करनी चाहिए। अल्टीमेट गोल है कि हमें ज़ीरो डेप्ट पे पहुंचना है जितनी जल्दी से जल्दी हो जाए, ताकि हम आगे के लिए, फ्यूचर के लिए अपनी सेविंग्स शुरू कर पाए। इसके बाद हमें अपना इमरजेंसी फंड बनाना है। तो इमरजेंसी फंड को आपको लिक्विड स्टेट में रखना है। इसको हम बहुत ज़्यादा हेवीली इन्वेस्टमेंट में नहीं जाएंगे क्योंकि उसमें रिस्क भी होता है। तो इमरजेंसी फंड के साथ हम रिस्क नहीं ले सकते, तो हम इसको जी आई सीज में या हाई इंटरेस्ट सेविंग अकाउंट में रख सकते हैं, जहाँ से ये क्विकली हम इसको निकाल सकते हैं। अब हम बात करेंगे तीन मेन चीज़ों की जहाँ पे हम पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं, जो है स्टॉक्स, म्यूचुअल फंड्स और एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स।
सबसे पहली बात यह है कि आपको किसी एक चीज़ में इन्वेस्ट नहीं करना है, आपको मल्टीपल रखना है। जैसे कि कहा जाता है don't put all your eggs in one basket. तो आपको सिर्फ ये नहीं है कि मैंने स्टॉक खरीदना है और ये कंपनी है, ये मेरी बेस्ट कंपनी है, ये इसका मुझे हंड्रेड परसेंट बिलीफ है कि ये ऊपर जाएगा ही जाएगा और मैंने सारा पैसा इसी स्टॉक में लगा दिया, तो ऐसा नहीं करना है। हमें पोर्टफोलियो को अपने मिक्स करना है। तो हम क्या कर सकते हैं, हम कुछ पैसा म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं, कुछ हम स्टॉक्स में कर सकते हैं और हम अकॉर्डिंगली हम ई टी एफ में भी कर सकते हैं। ये सब डिपेंड करता है कि हमारा रिस्क टॉलरेंस कितना है, कि हम कितना रिस्क ले सकते हैं और कितना रिटर्न हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो अगर आप रिस्क ले सकते हो तो आप स्टॉक्स मार्केट में इन्वेस्ट करिए। अगर आपको लगता है कि यार मेरे पास नॉलेज नहीं है अभी, ठीक है, अभी मेरे को नहीं पता है कि कहाँ इन्वेस्ट करना है और अभी मैं रिस्क भी नहीं ले सकता उतना, तो आप म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करिए। और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं करने वाला हूँ उनके लिए जो अभी स्टूडेंट वीज़ा पर हैं। आप ये मत सोचना यार कि अभी तो मैं बहुत कम कमाता हूँ तो ये सब मेरे लिए नहीं है। नहीं, चाहे आप फिफ्टी डॉलर से शुरुआत करें, जितना जल्दी हो जाए आप शुरुआत करिए। आप ये सोचो कि अगर आप एक साल तक हर महीने फिफ्टी फिफ्टी डॉलर्स भी सेव कर रहे हो तो इट्स नॉट अबाउट कि जो आपने सिक्स हंड्रेड डॉलर्स ईयर में सेव करे हैं या इन्वेस्ट किए हैं उसका क्या रिटर्न आता है। इट्स अबाउट अ लर्निंग कि आपने एक साल में उस स्टॉक मार्केट के बारे में कितना सीखा है। कोई और इन्वेस्ट कर रहा है या न्यूज़ देख के आपको इतना समझ में नहीं आएगा जितना आपको अपने वो पचास डॉलर लगा के समझ में आएगा। तो अगर आप शुरू करना चाहते हैं पचास, सौ, दो सौ डॉलर से, तो आप उससे स्टार्ट करिए। और क्या है कि ये मत करिएगा कि साल में एक बार इन्वेस्ट करना है। रिस्क को डाइवर्सिफाई, क्योंकि मार्केट क्या है ऊपर नीचे जाता है, कभी मार्केट ऊपर है कभी नीचे है, तो अपने आप को आप बैलेंस आउट करिए। तो बैलेंस आउट आप कैसे कर सकते हैं, आप हर वीक में इन्वेस्ट करिए या बाई वीकली, जैसे भी आपका पैसा आपके अकाउंट में आता है आप इन्वेस्ट करिए। आपका अगर कोई फाइनेंशियल एडवाइजर है आप उससे ज़रूर गाइडेंस लें। मेरी बातों पर ही सिर्फ मत जाएं, क्योंकि मैं ये अपने लिए जो कर रहा हूँ मैं वो बता रहा हूँ। So I am just a normal person who is giving an advice. ये वो सारी एडवाइस हैं जो मैं अपने लिए फॉलो करता हूँ, मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूँ। तो स्टॉक्स में क्या होता है कि इंडिविजुअली हम स्टॉक्स परचेज करते हैं, तो जो कंपनी हमें अच्छी लगती है, जैसे हमें लगता है कि टेक्नोलॉजी सेक्टर आगे जाने वाला है तो हम टेक्नोलॉजी कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं, या हमें लगता है कि petroleum, oil and natural gas का रेट बढ़ने वाले हैं तो हम उन कंपनी में। तो जिसमें आपका इंटरेस्ट है या जिसमें आपको थोड़ा सा समझ में आती हैं चीज़ें, आप उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। दूसरी चीज़ जो है वो है म्यूचुअल फंड्स। तो म्यूचुअल फंड्स क्या होते हैं, ये होता है कि एक पोर्टफोलियो मैनेजर जो आपके बिहाफ पे इन्वेस्ट करता है, तो आपके जैसे ही कुछ ग्रुप ऑफ पीपल का वो पैसा जो उसको समझ में आता है वो अकॉर्डिंगली उसको इन्वेस्ट करता है। बट इसमें क्या होता है कि इसमें वो अपनी कमीशन भी चार्ज करता है।
तो अगर आप स्टॉक्स में या ईटीएफ में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको कमीशन नहीं पे करनी, लेकिन अगर आप म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको थोड़ी कमीशन पे करनी है। बट इसमें आपको एक्सपर्ट एडवाइस मिलती है क्योंकि वो पोर्टफोलियो मैनेजर का प्रोफेशन है, वो ये काम रेगुलरली करता है, वो रोज यही करता है। तो अगर आप स्टार्टिंग में किसी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तीसरी चीज़ जो है हमारे पास वो है एक्सचेंज ट्रेडेड फंड। वो क्या होता है, वो चीज़ equivalent to investing in index. तो जैसे आपका S and P 500 index हो गया, तो आप ऐसे इंडेक्स के जो स्टॉक्स होते हैं जो थोड़े अभी सस्ते चल रहे हैं, आप उनको परचेज कर सकते हो। तो ये क्या है कि ये एक इंडिविजुअल स्टॉक्स पे डिपेंड नहीं करता, ये पूरी मार्केट पे डिपेंड करता है। तो अगर हमारी इंडेक्स जो है ओवरऑल जो मार्केट है वो ऊपर जाएगा तो आपका ईटीएफ ऊपर जाएगा। तो सबसे पहले क्या करना है, आपके पास 2 से 3 ऑप्शन है। या तो आप अपना डायरेक्टली ब्रोकरेज अकाउंट खोल सकते हैं, जैसे आपका क्वेस्ट ट्रेड हो गया या वेल सिंपल हो गया, इन पे आप डिस्काउंटेड ब्रोकरेज अकाउंट खोल सकते हैं। आप अपने बैंक में जाके ब्रोकरेज अकाउंट खोल सकते हैं, तो आप पता कर सकते हैं, थोड़ी कमीशन ज़्यादा होगी बट आप बैंक से भी अपने गाइडेंस ले सकते हैं। और अपार्ट फ्रॉम दैट आप किसी पोर्टफोलियो मैनेजर से भी कंसल्ट करके उनके थ्रू आप अकाउंट खोल के भी आप अपनी इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं। और तीसरी चीज़, जैसे कि आजकल मार्केट में बहुत सारे फाइनेंशियल एडवाइजर होते हैं, तो आप उनके थ्रू भी गाइडेंस ले सकते हैं। Based on their research and study they will suggest you some share और आप अकॉर्डिंगली अपना पैसा अपने आप इन्वेस्ट कर सकते हो। So start building the saving culture from today. एक और इंपॉर्टेंट बात कि अगर आपने मेरे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि मैं ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस बनाता रहता हूँ।